नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ दिनेश कुमार। हरियाणा की राजनीति में लगातार यहां पर सरगर्मियां बढ़ती जा रही हैं। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी जो अल्पमत में होते हुए भी तीसरी बार सरकार बनाने के दावे पेश कर रही है, तो दूसरी तरफ घर घर तक, हर जन जन तक जुड़ करके कांग्रेस पार्टी सत्ता में वापसी करने के दरवाजे तलाश रही है। बड़ा सवाल ये खड़ा हो गया है कि आखिरकार हरियाणा की राजनीति में कौन यहाँ से आगे आने वाले चुनाव में बाजी मारता हुआ नजर आएगा, क्योंकि लड़ाई सीधी भाजपा और कांग्रेस के बीच नहीं है, बल्कि एक थर्ड फ्रंट भी बनता हुआ नजर आ रहा है। इंडियन नेशनल लोकदल ओम प्रकाश चौटाला की पार्टी और इसके साथ साथ बहुजन समाज पार्टी के बीच हरियाणा में विधानसभा चुनाव को लेकर के गठबंधन हो चुका है। 53 लोकसभा सीटों पर यहाँ इनेलो चुनाव लड़ने वाली 37 सीटें बीएसपी के खाते में जाते हुए दिखाई दे रही हैं और ऐसे में दोनों यदि मिलकर के चुनाव लड़ती हैं तो जाट वोट बैंक और उसके साथ साथ दलित वोट बैंक का कॉम्बिनेशन जो है वो इस गठबंधन के लिए काम कर सकता है। दूसरी तरफ आम आदमी पार्टी 90 की 90 विधानसभा सीटों पर खुद चुनाव लड़ने का ऐलान करते हुए नजर आ रही है। आम आदमी पार्टी के तमाम दिग्गज नेता यहाँ पर चुनावी हुंकार भरते हुए नजर आ रहे हैं। बात करें तो अरविंद केजरीवाल की पत्नी सुनीता केजरीवाल हो या फिर राज्यसभा सांसद संजय सिंह, पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया हो या फिर पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान, ये तमाम दिग्गज महारथी आम आदमी पार्टी के विजयी परचम को लहराने के लिए हरियाणा की राजनीति में प्रखरता के साथ अपना चुनावी अभियान शुरू कर चुके हैं। लगातार रैलियां हो रही हैं, लगातार जनसभाएं कर रहे हैं और दिल्ली की तर्ज पर हरियाणा के लोगों को तमाम वो सुविधाएं उपलब्ध करवाने की बातें कर रहे हैं, जिससे कि आने वाले वक्त में हरियाणा की जनता उनके प्रति अपना स्नेह दिखा पाए। ऐसे में आने वाले वक्त में हरियाणा के जो विकास के और जो जमीनी हकीकत के मुद्दे हैं वो कुछ अलग दिखाई देते हैं। किसान आंदोलन का मुद्दा जो है एक बड़ा मुद्दा रहा, इसके साथ साथ बेरोजगारी जो इसमें हरियाणा में यहाँ पर कहीं ना कहीं पिछले 10 सालों में सबसे ज्यादा बेरोजगारी दर देखने को मिल रही है। deepender singh hooda लगातार ये आरोप प्रदेश सरकार पर लगा रहे हैं कि जिस तरीके से हरियाणा को प्रति व्यक्ति निवेश, प्रति व्यक्ति आय में हमने नंबर 1 तक देश में पहुंचाया था, उस हरियाणा का बीजेपी के शासनकाल ने बंटाधार कर दिया है। अब देखना ही होगा कि आखिरकार किस तरीके से हरियाणा का सियासी समीकरण बदलता हुआ नजर आता है। क्या ये थर्ड फ्रंट जो तैयार हो रहा है ये कोई बड़ा कमाल करता हुआ नजर आएगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।